नमस्कार, मैं tarun verma दिल्ली में क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ और इस वीडियो में मैं आपसे पिछली वीडियो से आगे बात करूँगा जिसमें हम OCD में उपयोग में लाई जाने वाली जो भी complementary और Alternative Medicine अप्रोच हैं, पद्धतियाँ हैं, उनके बारे में बात कर रहे हैं। पिछली वीडियो में मैंने आपको एक इंट्रोडक्शन दिया था और यह बताया था कि कैसे एक शोध के आधार पर हम 14 अलग-अलग शोधों को विस्तार से डिस्कस करेंगे और यह देखेंगे कि कौन से अल्टरनेटिव उपचार, वैकल्पिक उपचार, दवाओं या साइकोथेरेपी के अलावा OCD या OCD से संबंधित बीमारियों में लिए जा सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे बायोलॉजिकल कैम interventions के बारे में। कैम मतलब complementary and alternative medicine की उन अप्रोचों के बारे में जिसमें बायोलॉजिकल यानी कि जैविक तत्व, nutrients और herbal medicines का उपयोग किया जा सकता है। पहली श्रेणी में प्राकृतिक केमिकल शामिल हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। इस पहली श्रेणी में प्राकृतिक केमिकल शामिल हैं जो जैविक मतलब बायोलॉजिकल इलाज कहे जा सकते हैं, क्योंकि आगे बताए जाने वाले बाकी के इलाजों की तुलना में यही ऐसी पद्धतियाँ हैं जिनमें दवाओं की भांति कुछ खाया जाता है और जिनका असर शरीर और मस्तिष्क में सीधे तौर पे होता है। इसमें nutrients और हर्बल दवाएँ शामिल होती हैं। पहले हम बात करेंगे nutrients के बारे में। OCD के इलाज में जो चार nutrients पर किसी प्रकार का क्लिनिकल सबूत मिला है वे हैं myo inositol, N acetyl cysteine nac, glycine और EPA eicosapentaenoic acid. Myo inositol MI का उपयोग लंबे समय से बहुत सी मानसिक बीमारियों में किया जा चुका है। इसका शरीर में लंबे समय तक रिलीज करना आवश्यक होता है, सस्टेन्ड रिलीज करना आवश्यक होता है, जिससे कोशिकाओं के कई जरूरी तत्वों का निर्माण हो जाता है। एमआई मायो inositol दिमाग में जाके सेरोटोनिन का रीअपटेक बढ़ा देता है, जो कि OCD के इलाज में जरूरी होता है, जो दवाएँ भी करती हैं एसएसआरआई वाली, और फाइव एच टी टू रिसेप्टर्स की संख्या को बढ़ाने में भी योगदान देता है। ये फाइव एच टी रिसेप्टर्स की भूमिका बहुत अहम होती है OCD के इलाज में, क्योंकि इनकी अधिक सक्रियता से OCD के लक्षणों में कमी आती है, जो कि अक्सर एसएसआरआई दवाइयों के प्रभाव में होता है। सो एमआई भी OCD की दवाओं की तरह काम कर सकता है, पर इस संबंध में शोध नहीं हुए हैं और यह केवल स्पेकुलेशन है फिलहाल तो। लेकिन कुछ क्लिनिकल तथ्य मौजूद हैं जो कहते हैं कि एमआई की हैवी डोज से OCD का इलाज संभव है।
फक्स और उनके सहायक वैज्ञानिकों ने 1996 में इस संबंध में पहली शोध की थी, जिसमें उन्होंने पाया कि OCD के 13 मरीजों को जब प्रतिदिन 6 हफ्तों तक 18 ग्राम एमआई मायो इनोसिटॉल दिया गया तो उनके OCD लक्षणों में भारी कमी आई, जिसे वाई बॉक्स पर जांचा गया। वाई बॉक्स मतलब Yale Brown obsessive compulsive scale, जो कि OCD के लक्षणों को मापने वाली प्रश्नावली होती है जिसे डॉक्टर इस्तेमाल करते हैं। हालाँकि जब इन शोधकर्ताओं ने 1999 में पुनः शोध किया, जिसमें उन्होंने 13 नए OCD मरीजों को एमआई की 18 ग्राम प्रतिदिन की डोज के साथ एसएसआरआई भी दिया, तो कोई खासा फर्क देखने में नहीं आया एमआई के कारण, मायो इनोसिटॉल के कारण। कुछ और शोधकर्ताओं ने भी पुनः एमआई के प्रभाव को जांचना चाहा, पर हर बार यही देखा गया कि एमआई अगर अकेले ली जाए तो इसका प्रभाव देखने में महत्वपूर्ण लगता है, पर जब इसे एसएसआरआई की दवाओं के साथ दिया जाए तो यह बेअसर दिखाई देती है। मतलब इसके असर को सही प्रकार से स्थापित नहीं किया जा सकता। असल में जब एमआई का प्रभाव अकेले में दिखता है तो वह आवश्यकता से कम होता है, इसीलिए जब एसएसआरआई दी जाती है तो उनका प्रभाव अधिक होने के कारण एमआई का प्रभाव बेअसर ही लगता है। अतः अभी के लिए यह कहना मुश्किल है कि मायो इनोसिटॉल एमआई को एक अकेले इलाज के तौर पर लेना है या एसएसआरआई के साथ लेना है, ऑगमेंटेशन के साथ लेना है, इस पर अधिक शोध होना भी जरूरी है। दूसरा महत्वपूर्ण प्राकृतिक केमिकल है N acetyl cysteine, N A C, NAC. NAC एक एंटीऑक्सीडेंट होता है जो उन बीमारियों में मदद करता है जिनमें ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की भूमिका अहम होती है। अधिकतर मानसिक बीमारियों में यह तनाव शरीर में बनता है जिसे नैक कम कर सकता है। साथ ही नैक इन्फ्लामेशन के पाथवे पर भी असर डालता है, जिससे यह कोशिकाओं में होने वाली सूजन को कम करने में लाभकारी है जो तनाव के कारण होती है। सूजन नैक की एक बहुत खास भूमिका होती है दिमाग में मिलने वाले न्यूरोट्रांसमीटर ग्लूटामेट के रिसाव को कम करने में। OCD में ग्लूटामेट दिमाग के कुछ हिस्सों में बहुत तीव्रता से निकलता है, जिसके कारण कंपल्जन के लक्षण हो जाते हैं। जो भी केमिकल ग्लूटामेट को नियंत्रण करे वो OCD के लक्षणों को कम कर सकता है और नैक यही करता है। OCD spectrum पर एक बीमारी होती है जिसे ट्रिकोटिलोमेनिया कहते हैं। इसमें व्यक्ति अपने बाल खींचता है जिसमें उसे एक आंशिक सुकून मिलता है और यह व्यवहार वह दिन में कई बार ना चाहते हुए भी करता जाता है। यह बीमारी भी OCD की तरह बहुत गंभीर होती है। इस बीमारी के इलाज के लिए ग्रांट और उनके सहयोगियों ने 2009 में ट्रिकोटिलोमेनिया के 50 मरीजों पर 12 हफ्ते तक शोध किया, जिसमें उन्हें प्रतिदिन 1200 से 2400 मिलीग्राम की नैक दी गई।
Massachusetts General Hospital hair pulling scale M G H H P S पर जांचने पर देखा गया कि जिन लोगों को नैक दिया गया प्लेसिबो वाले लोगों के मुकाबले उनके लक्षणों में बहुत कमी देखी गई। छप्पन प्रतिशत फिफ्टी सिक्स परसेंट मरीजों में बहुत अच्छा फर्क देखा गया, जबकि प्लेसिबो मिलने वाले लोगों में केवल 16 प्रतिशत ही ऐसे लोग थे जिनमें फर्क बहुत अच्छा दिखा। अतः यह कहा जा सकता है कि नैक प्रभावशाली है OCD जैसे लक्षणों को ठीक करने में। यह शोध गुणवत्ता के हिसाब से बेहतरीन था, जिसे 10 का अंक मिला और इस review में शामिल सभी शोधों में इसका अंक सबसे अधिक था। इसलिए सभी पैमानों पर खरे उतरे इस शोध के परिणामों पर भरोसा किया जा सकता है और नैक का उपयोग OCD में करना लाभकारी हो सकता है। तीसरा प्राकृतिक केमिकल है अमाइनो एसिड ग्लाइसिन। वे भी एक ऐसा न्यूट्रिएंट है जो मस्तिष्क में ग्लूटामेट के काम को नियंत्रित करता है। ग्रीनबर्ग और उनके सहयोगियों ने 2009 में एक शोध किया जिसमें उन्होंने 24 वयस्क OCD मरीजों को प्रतिदिन 60 ग्राम ग्लाइसिन दिया। यह उन्हें standard treatment के साथ दिया गया जिसमें एसएसआरआई या अन्य दवाएं भी दी गई थीं। उन मरीजों के लक्षणों में काफी कमी देखी गई जिन्हें ग्लाइसिन भी दिया गया था प्लेसिबो लेने वाले मरीजों की तुलना में। हर सप्ताह इलाज का असर पिछले वाले से अच्छा था। हालांकि यह शोध बीच में ही रोक दिया गया क्योंकि ग्लाइसिन का टेस्ट बहुत खराब होता है और उससे पेट खराब होने लगता है और प्रतिदिन हाई डोज देने की वजह से उसे सहन नहीं किया जा सका अधिकतर मरीजों द्वारा। कुल मिलाकर ग्लाइसिन के प्रभाव अच्छे थे, पर फिलहाल निष्कर्ष नहीं निकाला जा सकता। चौथे केमिकल ईपीए एकोजापेंटाएनोइक एसिड के प्रभाव को जांचने के लिए एक शोध में फक्स और उनके सहयोगियों ने 2004 में 11 OCD के मरीजों को 2 ग्राम ईपीए दिया प्रतिदिन और एक प्लेसिबो ग्रुप भी था जिन्हें ऐसे ही 2 ग्राम कोई लिक्विड दिया गया। इन सभी मरीजों को पहले से ही एसएसआरआई की दवाएं मिल रही थीं और इनकी हालत स्थिर थी। यह शोध 12 हफ्तों तक चला जिसमें 6 सप्ताह बाद इलाज का केमिकल रिवर्स कर दिया गया। मतलब जिन्हें पहले 6 हफ्तों में ईपीए मिली थी उन्हें अगले 6 सप्ताह के लिए वो लिक्विड दिया गया और यही प्लेसिबो वाले लोगों के साथ किया गया। 12 हफ्तों के बाद यह देखा गया कि प्लेसिबो कुछ हद तक ज्यादा असरदार था OCD के लक्षणों को कम करने में, जबकि ईपीए बिल्कुल बेअसर रहा। हालांकि दोनों से OCD के लक्षणों में कमी जरूर देखी गई, पर ईपीए के द्वारा यह कमी थोड़ी थी, जिस वजह से इसके उपयोग पर सवाल खड़े होते हैं। किसी भी इलाज से कोई साइड इफेक्ट नहीं आए इसमें। ईपीए का उपयोग OCD के इलाज में नहीं किया जाना चाहिए।
अब हम आते हैं हर्बल दवाओं पर। ये कैम बायोलॉजिकल interventions का दूसरा पार्ट है। पहले nutrients था, अब हर्बल दवाएं। अब हम हर्बल दवाओं के प्रभाव पर बात करेंगे। एंग्जाइटी की बीमारियों में कुछ हर्बल दवाएं अच्छा इलाज कर देती हैं। इस review में तीन ऐसी दवाएं पहचानी गईं जिनका इस्तेमाल OCD के इलाज में हुआ था। Hypericum perforatum, Saint John's wort S J W, Silybum marianum, milk thistle and Echium amoenum, borage. S J W को डिप्रेशन के इलाज में काफ़ी स्टडी किया गया है, मतलब सेंट जॉन्स वॉर्ट को, और यह आम उपयोग वाली एंटी डिप्रेसेंट दवाओं की ही तरह लाभकारी भी साबित हुई हैं। एस जे डब्ल्यू के बहुत से फायदे मस्तिष्क पर देखे जाते हैं, खासकर कि मोनोएमाइन रीअपटेक को रोकने में, जो OCD में लाभ देता है। OCD में एस जे डब्ल्यू के असर को समझने के लिए दो क्लिनिकल ट्रायल किए गए हैं। पहला तो एक पायलट स्टडी था जिसमें 12 हफ्तों तक 12 मरीजों को जब एस जे डब्ल्यू दिया गया तो उनके लक्षणों में काफी कमी देखी गई। हालांकि जब इसी असर को एक बड़े सैंपल पर एक अन्य ट्रायल में जांचा गया तो एस जे डब्ल्यू बेअसर निकला प्लेसिबो की तुलना में। यह दूसरा ट्रायल 60 मरीजों पर किया गया था जिन्हें कम से कम 12 महीनों से OCD का डायग्नोसिस मिला हुआ था और उन्हें 12 सप्ताहों तक 600 मिलीग्राम से लेकर 1800 मिलीग्राम तक एस जे डब्ल्यू का डोज दिया गया मरीजों के रिस्पॉन्स के आधार पर। ये ट्रायल भी अच्छे थे और इनके परिणामों पर भरोसा किया जा सकता है। S J W Saint John's wort कुछ खास फायदेमंद नहीं है OCD के इलाज में, हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं। मिल्क थिसल एक मेडिटेरेनियन और पर्शियन पौधा है जिसका इस्तेमाल कई सारी मानसिक बीमारियों में पारंपरिक रूप से, ट्रेडिशनल रूप से किया जाता रहा है। जो मिल्क थिसल के एंटी OCD प्रभाव हैं वे सिलिबिनिन के कारण हैं जो दिमाग में सेरोटोनिन के स्तर को बढ़ा देता है। सयाह और उनके सहयोगियों द्वारा 2010 में एक रैंडमाइज्ड कंट्रोल्ड ट्रायल आरसीटी किया गया जिसमें 8 हफ्तों तक 35 मरीजों को शामिल किया गया। इनमें से कुछ को 200 मिलीग्राम मिल्क थिसल की पत्तियों का एक्सट्रैक्ट दिया गया और एक अन्य ग्रुप को दिन में 3 बार 10 मिलीग्राम फ्लुओक्सेटीन की डोज दी गई, जो OCD में दी जाती है अक्सर। 8 सप्ताह बाद दोनों समूहों में कोई खासा फर्क नहीं देखा गया। हालांकि OCD के लक्षणों में कमी जरूर थी दोनों ग्रुप्स में। OCD के लक्षणों में भारी कमी यह जरूर दिखाती है कि मिल्क थिसल फायदेमंद है OCD में, परंतु यह फायदा OCD की आम उपयोग में लाई जाने वाली दवा फ्लुओक्सेटीन से बेहतर नहीं है, इसलिए इसका उपयोग करना लाभ तो देगा, सो लिया जा सकता है।
इन्हीं शोधकर्ताओं के समूह ने 2009 में एक अन्य शोध किया बोराज के सूखे फूलों के OCD पर पड़ने वाले प्रभावों पर। बोराज एक फारसी पौधा है जिसके एंजाइटी विरोधी, एंटी एंजाइटी या एंग्जियोलाइटिक फायदे हैं और यह पारंपरिक रूप से, ट्रेडिशनल रूप से एंजाइटी को कम करने में इस्तेमाल किया जाता रहा है। हालांकि इसके मैकेनिज्म के बारे में तो ठीक तरह से नहीं पता, लेकिन जानवरों पर किए गए शोध से पता चलता है कि इसका असर डायाज़ेपाम दवा के एंजाइटी विरोधी और सेडेशन, बेहोशी लाने वाले असर की ही तरह होता है और साथ ही एंटी डिप्रेसेंट का भी यह काम करता है। एक बेहद शानदार शोध जो यहाँ किया गया बोराज के प्रभावों को देखने के लिए, उसमें 44 मरीजों को 6 हफ्तों तक जांचा गया। इनमें से कुछ को प्लेसिबो दिया गया जबकि बाकी को बोराज की एक स्टैंडर्ड डोज दी गई। इन्हें शुरुआत में, शोध के शुरू होते समय और एक, दो, चार और छह सप्ताह के अंत में जांचा गया दो तरह के लक्षणों के लिए, एंजाइटी के और OCD के। हालांकि शुरू के कुछ सप्ताह तो कोई असर नहीं आया, पर चौथे और छठे सप्ताह के अंत में एंजाइटी और OCD दोनों के लक्षणों में थोड़ी कमी देखी गई। OCD के लक्षणों के मुकाबले एंजाइटी के लक्षणों में ज्यादा असर देखा गया। OCD के बहुत से मरीजों में कोमॉर्बिड जनरलाइज्ड एंजाइटी के लक्षण अक्सर देखे जाते हैं, जिसके लिए बोराज काफी लाभकारी हो सकता है। इस तरह यह कहा जा सकता है कि बोराज का उपयोग फायदेमंद होगा अगर OCD में इसका इस्तेमाल किया जाए तो। आप यहाँ स्क्रीन पर इन सभी बायोलॉजिकल कैम इलाजों पर हुई शोधों के बारे में देख सकते हैं। आखिरी कॉलम में इनकी गुणवत्ता पर नजर अवश्य डालें। सभी शोध अत्यंत बेहतरीन विधियों से किए गए थे, इसलिए इनके नतीजों पर भरोसा किया जा सकता है। यह दूसरी वीडियो अब मैं यहीं समाप्त करता हूं, जिसमें मैंने आपसे बायोलॉजिकल कैम इंटरवेंशंस के बारे में बात की। अगली वीडियो में हम माइंड बॉडी इंटरवेंशंस और self-help interventions के बारे में बात करेंगे और साथ ही इन सभी शोधों का जो निचोड़ है, जो निष्कर्ष है, जो कंक्लूजन या समरी है, उस पर भी हम आगे चर्चा करेंगे। धन्यवाद।